नमस्कार, SILKTV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ विकास कुमार। कोरोना से लाखों लोगों की जान जा चुकी है और भारत में भी 12 लोगों की जान कोरोना वायरस के वजह से चली गई है और लगभग 700 से ज़्यादा लोग इस वायरस के संक्रमण से ग्रसित हैं। उसके बावजूद भी लोग सरकार के दिए गए दिशा निर्देश का फॉलो नहीं कर रहे हैं, वो अपने घर से बाहर जा रहे हैं, उनका जो प्रोटोकॉल है, लॉकडाउन जो किया गया है उसकी अवहेलना कर रहे हैं, लोग एक दूसरे से मिल रहे हैं। इसी सिलसिले को लेकर बातचीत करने के लिए हमारे साथ bhagalpur के जाने माने और मशहूर child specialist doctor Ankur Priyadarshi sir हम मेरे साथ हैं और उनसे हम बात करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे कि कितना महत्वपूर्ण हो जाता है एक लॉकडाउन होने के बाद सरकार के आदेश का पालन करना कितना महत्वपूर्ण हो जाता है। उसके बावजूद और भी जुड़ी बातें होगी, खासकर बच्चों में क्या सावधानी बरतनी चाहिए। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो SILKTV में आपका स्वागत है।
नमस्कार, मैं डॉक्टर अंकुर प्रियदर्शी, शिशु रोग विशेषज्ञ, SILKTV के तमाम दर्शकों को धन्यवाद देता हूं, उनका अभिनंदन करता हूं और सबसे इम्पोर्टेंट संयम बरतने के लिए कहता हूं और यही कहता हूं, सिर्फ और सिर्फ यही अपील है कि वो अपने घरों में ही रहें। सबसे इम्पोर्टेंट यही अपील है। नमस्कार से भी ज़्यादा मैं यही कहना चाहूँगा, अपने घरों में ही रहें। और जहाँ तक ये विकास जी ने इसे बताया, वैश्विक महामारी का रूप ले चुका है, मतलब बहुत ही ज़्यादा खतरनाक रूप ले चुका है और इसके लिए हमारे सरकार ने बहुत ही समय पे और उचित कदम उठाया है। और इसको अन्यथा न लें कि जस्ट एक मजाकिया, ऐसा कुछ नहीं है, ये बहुत ही ज़रूरी कदम है। इसका ये नहीं कि आनंद फाने में लिया गया है ऐसा कदम, ये बिल्कुल इसका साइंटिफिक बेसिस है और हम आपको बताएंगे इसका क्या इंपॉर्टेंस है और अगर आप नहीं फॉलो करेंगे तो उसका क्या-क्या परिणाम हो सकता है, ये आपको जानना ज़रूरी है। क्योंकि अभी भी देखा जैसे बताया कि लोग निकल रहे हैं सड़कों पर, वो तमाम उद्घोषणाओं के बाद, तमाम सरकारी प्रयासों के बाद, तमाम चीज़ों के बाद भी लोग सड़क पर बेवजह, ठीक है, कोई इम्पोर्टेंट काम हो, कोई आवश्यक कार्य हो जरूर निकलें, बिल्कुल आवश्यक कार्य हो तो, लेकिन बेवजह निकले जा रहे हैं और इसके चलते जो इसका परिणाम, दुष्परिणाम बोलेंगे, बहुत ही गंभीर होने वाला है। अब रही बात कि क्यों इसको लिया गया है, तो इसलिए लिया गया है कि जैसे सब लोग जान ही रहे हैं कि एक नोवेल कोरोना, कोरोना इसको ना बोलें, इसको नोवेल कोरोना बोलें, क्योंकि कोरोना पहले ये पुराना ऑलरेडी पहले से सर्कुलेशन में था, इसका एक नया रूप, बिल्कुल नया मेंबर जिसको हम लोग नोवेल कोरोना या कोविड नाइन्टीन इसका नाम दिया गया। ये बहुत ही कंटेजियस है, बहुत ही संक्रामक है और इससे ज़्यादा संक्रामक अभी तक नहीं देखा गया है। तो ये क्या होता है कि एक मनुष्य दूसरे मनुष्य में फैलने में बहुत कम समय में बहुत ज़्यादा लोगों को प्रभावित कर देता है। तो इसका और दूसरी बात क्या है कि चूंकि ये बिल्कुल नया वायरस है, इससे पहले मनुष्यों में इसको देखा ही नहीं गया है और ये बिल्कुल नया वायरस है तो बॉडी के इम्यून सिस्टम को उस वायरस को समझना बहुत ही मुश्किल है, इसीलिए उसका अनवांटेड इफेक्ट हो सकता है। दूसरी बात, चूँकि नया है तो इसके लिए कोई वैक्सीन्स नहीं है, इसके लिए कोई मेडिसिन्स नहीं है, तो आपको सिर्फ और सिर्फ बचाव ही इसका उपाय है। बचाव के लिए क्या है कि अभी जिस दौर से हम लोग गुजर गुजर रहे हैं और कुछ कंट्री उस दौर से गुजर चुके हैं, जिसका हम लोग देख चुके हैं इटली में, चाइना में क्या-क्या कितना इसका मृत्यु दर हुआ है।
तो उसमें क्या होता है कि एक मनुष्य दूसरे मनुष्य में गया, अगर दूसरे से दो से चार, चार से आठ, इस ढंग से एक चेन रिएक्शन होता है। और ये चेन रिएक्शन को अगर आप स्टॉप नहीं करेंगे तो जस्ट लाइक आप एक बम ब्लास्ट जिसे समझते हैं वो होने वाला है। तो सरकार का प्रयास यही है कि जो देखिए जो बीमारी तो आ गई है, बीमारी आ गई है, इससे हमको बचना है। इसका उद्देश्य क्या करना है कि इस चेन रिएक्शन को ब्लॉक कर देना है। और चेन रिएक्शन को ब्लॉक होगा तो केसेस तो आएंगे, बट ये कम संख्या में आएंगे, एक ही समय में बहुत ज़्यादा केसेस नहीं आएंगे। तो ये ट्रांसमिशन का दर काफ़ी कम होगा, जिससे क्या होगा, हॉस्पिटल में जो पहुंचने वाले मरीज हैं वो कम होंगे और डॉक्टर उसका समुचित उपचार कर पाएंगे। लेकिन अगर ये चेन बहुत ज़्यादा विस्फोटक रूप में अगर हो जाए तो अगर हमारे पास सपोज सपोज मान के चलते हैं कि अगर हमारे हॉस्पिटल में सौ मरीजों को एक दिन में देखने की क्षमता है और वहाँ पे हज़ार मरीज पहुँच जाते हैं, तो क्या होगा कि बहुत सारे ऐसे मरीज होंगे जो कि बेवजह मृत्यु को प्राप्त हो जाएंगे। उनको हम बचा सकते थे फिर भी नहीं बचा पाएंगे। क्यों? क्योंकि हमारे पास कैपेसिटी उतनी नहीं है, कहीं भी नहीं हो सकती है। हमारे यहाँ तो छोड़ दीजिए, अमेरिका जैसे डेवलप्ड कंट्री में इतने मॉर्टेलिटीज़ जो हो रही हैं, क्यों हो रही है? एक ही साथ बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा नंबर्स में आ रहे हैं। तो उनको भी ये सब कदम मेरे ख्याल से उठाना चाहिए था और सरकार ने जो भी उठाया बिल्कुल सही समय पे उठाया है। और लेकिन हम लोगों पे है ये, डॉक्टर्स पे आप मत सोचिए कि डॉक्टर संभाल, डॉक्टर से नहीं होने वाला है खाली। ये आम नागरिकों का जिम्मेदारी है कि वो अगर बचना चाहते हैं और इसका भयावह रूप नहीं देखना चाहते हैं तो वो घरों में रहें, घरों से निकलने से पहले सौ बार सोचें, अन्यथा इसका ऐसा विकराल रूप होगा कि आप कल्पना नहीं कर सकते। स्पेशली भारत जैसे कंट्री में जहाँ पे कि मेडिकल रिसोर्सेज लिमिटेड हैं, खास करके कुछ बिहार में, यूपी में बहुत जगह पे जहाँ पे कि उतनी क्षमता नहीं है, यहाँ पे इसका बहुत विकराल रूप होने वाला है। तो ये सब आम लोगों को समझना होगा और इनको घरों में रहना होगा, बिल्कुल नहीं निकलना होगा, एकदम बिल्कुल इसको आप नहीं लें, आसान नहीं लें, बहुत भयावह रूप होने वाला है अगर आप इनको इसी ढंग से करते रहें तो।
डॉक्टर साहब, अब वो बात नहीं रही कि ये कैसे फैलता है, कैसे होता है, अब ये बातें नहीं, अब सीधी सी बातें अब ये है कि इससे बचा कैसे जा सकता है। और उसको लेकर सरकार जो है, देश के जो प्रधानमंत्री हैं उन्होंने आग्रह किया, अपील किया, और हमारे सूबे के राज्य के जो डीजीपी हैं गुप्तेश्वर पांडे, उन्होंने हाथ जोड़कर लोगों से विनती किया। डॉक्टर साहब, बात यहाँ पर ये आती है कि जो लोग घर पे हैं, जो ये प्रोटोकॉल को फॉलो कर रहे हैं, उनको घर में क्या सावधानी, ऐसी नुस्खे या सावधानियां बरतनी चाहिए ताकि ये चीज़ें जो है इफेक्ट ना कर सके घर के अंदर कुछ नुस्खे?
जी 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 अभी अ, सबसे पहले तो मैं फिर बोलूँगा कि आपको बिल्कुल घर में ही रहना है। और जो लोग घर में नियम का पालन कर रहे हैं, लॉकडाउन को बिल्कुल पूरी तरह से फॉलो कर रहे हैं, तो देखिए क्या होता है कि आदमी को हमेशा काम पे जो रहते हैं उनको निकलने का प्रवृत्ति रहता है, बिजी रहते हैं, लेकिन अब सारे लोग घर में बैठ जाते हैं।
तो कुछ कुछ चीज़ें क्या होता है कि उसको बोरियत सा फीलिंग होने लगता है। तो आपस में थोड़ा सा आप इंटरेक्ट करें, बच्चों को समय दें, क्रिएटिव वर्क में लगाएं, कुछ ऐसा चीज़ गलती ना करें, खान पान में भी खास करके ऐसा गलती ना करें कि आपको बेवजह बीमार पड़ना पड़ जाए। और क्योंकि अभी का जो कंडीशंस है उसमें बीमार पड़ने पे भी आपको चिकित्सक बहुत जल्दी मिल जाए ये मुश्किल है। तो कोई बहुत ऐसी चीज़ जिससे कि पेट खराब हो जाए या कोई चीज़ से ठंड लग जाए, ऐसा चीज़ ना करें तो वो ज़्यादा शायद ये होगा। बाकी संयम के साथ रहें, ये समय अच्छी तरह से अगर आप पालन करेंगे ज़रूर ये बुरा समय बीतेगा और आगे बिल्कुल अच्छा समय आने वाला है। लेकिन आपसे यही अपील है कि आप लोग घरों में रहें और संयम के साथ रहें, बिल्कुल नियमित रूप से खान पान पे ध्यान दें, कुछ ऐसा चीज़ ना खा लें जिससे कि आपको बेवजह परेशानी का सा, सामना करना पड़े।
डॉक्टर साहब, जिसके घर में न्यू बॉर्न बेबी है उनको कितनी सावधानियां बरतनी चाहिए और उनको क्या चीज़ फॉलो करना चाहिए तो ये बच्चे जो है स्वस्थ भी रह सके और उनको इफेक्ट भी ना हो?
जी, तो देखिए उससे पहले थोड़ा सा बताना चाहूँगा कि जैसे बच्चों पे ये कोरोना या नोवेल कोरोना का क्या असर है। तो ये एक थोड़ा सा जहाँ तक बच्चों का सवाल है, इसमें थोड़ा सा हम लोग को राहत भरी बात है कि बच्चों पे कोरोना का असर एक एडल्ट या मतलब वयस्क की तुलना में कम है। हाँ, ये बहुत अच्छी बात है और थोड़ा सा राहत की बात है। बट फिर भी वैसे बच्चे जिसका कि इम्यून सिस्टम कमज़ोर होता है, खासकर जो नवजात शिशु होते हैं, जो एक वर्ष से दो वर्ष से कम के बच्चे होते हैं, उनको ये बीमारी फैलने पे उसकी गंभीरता होने का चांस ज़्यादा हो जाता है। जैसे कि बुजुर्गों में जिसमें इम्यूनिटी कम होता है, उसी टाइप से बच्चों का इम्यूनिटी सिस्टम भी डेवलप होने में टाइम लगता है। तो अगर नवजात शिशु हो तो कोशिश करना है कि बिल्कुल उसको सफाई का ध्यान रखें, बेवजह टच ना करें, मुंह में उंगली नहीं दें, किस ना करें, ये सब पे हमेशा ध्यान रखना है। उसको रोज़ साफ करें अच्छे से, हाँ, वो सब चीज़ करना है। अदरवाइज एक नॉर्मल जो नवजात शिशु का जो देखभाल होता है, जो माँ करती है, माँ का दूध पिलाना है, कोई बाहरी दूध न पिलाएं, केवल छः माह तक माँ का ही दूध पिलाएं। अदरवाइज ऐसा जो स्टडी हुआ है, चूँकि देखिए ये वायरस बिल्कुल नया है, बहुत ज़्यादा इसके बारे में जानकारी अभी तक भी नहीं आएगी, आएगा समय तो हो सकता है पता चल पाए, बट यूजुअली बच्चों को प्रभावित बहुत कम कर रहा है, मतलब कर रहा है बट गंभीरता कम हो रहा है। बच्चों को देखिए प्रभावित कर सकता है, इसलिए कर सकता है कि अगर दो से तीन साल का बच्चा है तो नॉर्मली हम लोग अगर हैंड हाइजीन का बात करते हैं तो हम लोग हैंड हाइजीन मेंटेन कर सकते हैं, मुंह में उंगली हम लोग बेवजह नहीं देंगे। बच्चे अगर तीन साल चार साल से कम के बच्चे हैं तो उनका एक हैबिट होता है कि मुँह में उंगली, कुछ सामान है उसको चाट लेना, खा लेना, तो इससे क्या होता है कि संक्रमित होने का संभावना ज़्यादा हो जाता है। हाँ ठीक है, उनमें गंभीरता का लक्षण कम है बट संक्रमण का चांसेस काफ़ी है। तो वो चीज़ करना है, स्वच्छता का पालन करना है और कोई घबराने की बहुत, बहुत ज़्यादा पैनिक होने की बात नहीं है, डरने की बात तो ज़रूर है, पैनिक होने की बात नहीं है, लेकिन अगर घरों में आप हैं तो चिंता बहुत कम है। घरों से एक मेंबर भी आपका निकलता है तो आपके अंदर घर में इन्फेक्शन ला रहा है जो आपके बुजुर्गों को, आपके नवजात शिशुओं को प्रभावित करेगा।
और वो फिर उसका असर बहुत बुरा होने वाला है। तो
डॉक्टर साहब, एक आखिरी सवाल होगा आपसे कि घर पे जब सारे लोग ऐसे अभी माहौल है हमारे देश का, तो सारे लोग घर पे हैं और जिनके घर में छोटे बच्चे हैं, न्यू बॉर्न बेबी हैं या फिर कुछ बड़े हैं, एक साल दो साल के बच्चे हैं, तो जब सारे परिवार घर पे हैं तो उसमें होता क्या है डॉक्टर साहब, बच्चे की जो है चिक पुल करने की आदत होती है बड़े लोगों की, है ना, प्यार से वो चिक पुल चिक पुल करते हैं, तो ये कितना इफेक्टेबल है डॉक्टर साहब?
चिकपुल मीन्स बोल रहे हैं?
हाँ, चिक पुल करना प्यार से उसको जो है कि हाथ जो है हमारा गंदा है या बाहर से आए तो।
नहीं, उस नहीं, जी जी जी, वो उस पर ध्यान रखना, उस पर हम लोगों को ध्यान रखना। हम लोग बड़े हैं तो कम से कम हम लोग को ये समझना होगा कि देखिए ये वायरस तो जैसे जान ही रहे हैं किस ढंग से फैलता है, दो ही इसका विधि है, या तो आपका कंटेक्ट से हो सकता है और या नहीं तो दूसरा ड्रॉपलेट से ड्रॉपलेट्स हो सकता है। आप खांस रहे हैं तो उसके चलते उस दो मीटर के दायरे में अगर कोई है तो उसको इन्फेक्ट कर सकता है। दूसरा चीज़ है कि कंटैक्ट से, कंटैक्ट का मतलब है कि कोई भी फोमाइट्स, जैसे हम कोई चीज़ यूज कर रहे हैं, मेरा हाथ अगर संक्रमित है तो हम उस बच्चे उसको प्रभावित कर सकते हैं। अगर मेरा हाथ गंदा है तो उस बच्चे को हम को संक्रमित कर सकते हैं। फिर बच्चा वो हाथ को मुँह में ले जाएगा, उससे संक्रमित हो सकता है। तो बेवजह का जो है वो टच मेरे ख्याल से थोड़ा सा अवॉइड करें इस दौरान तो ज़्यादा बेहतर होगा, उससे संक्रमण का चांस बच्चों में कम होगा और उसका दुष्प्रभाव भी कम होगा। ये शायद ज़्यादा असरदार।
एक आखिरी सवाल, छोटा सा सवाल होगा डॉक्टर साहब, और कम शब्दों में हम चाहेंगे आपसे उत्तर कि जो है हैंड हैंड जो है ये अपना सैनिटाइज़र, सैनिटाइज़र और हैंड वाश जो नॉर्मली कंपनी की कंपनियां की आती हैं, तो कितना मायने रखता है सैनिटाइज़र या हैंड वाश जो आता है?
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल, इस पे ज़रूर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि नॉर्मली होता है कि आज आप देख रहे हैं इतना पैनिक बाइंग हो गया है कि आदमी सब लोग सैनिटाइज़र के पीछे लगे हुए हैं, सैनिटाइज़र लगा ले, सैनिटाइज़र लगा ले। लेकिन आपको बता दें कि बहुत इसका आ, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ अगर इसको बोला जाए तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि साबुन से हाथ धोना, हैंड वॉशिंग सबसे इंपॉर्टेंट चीज़। उसके सेकेंड नंबर पर आता है सैनिटाइज़र। अगर आपके पास हैंड वॉशिंग की सुविधा नहीं है या कहीं पे जा रहे हैं वहाँ साबुन की सुविधा नहीं है, इसलिए इसका साइंटिफिक क्या है कि जो वायरस होता है एक नोवेल कोरोना, उसका एक आउटर लिपिड लेयर होता है और कोई भी साबुन, चाहे कोई भी साबुन हो, कोई ज़रूरत नहीं कि सैनिटाइजर का। अगर आप साबुन से 20 मिनट तक, ये ध्यान रखिएगा 20 मिनट तक, ऐसा नहीं कि 5 मिनट 5 सेकेंड, 20 सॉरी 20 सेकेंड तक, सॉरी 20 सेकेंड तक आपको अच्छे से रगड़ना है। ऐसा नहीं कि 2 सेकेंड कर लिया और काम निपटा लिया, ऐसा नहीं। आपको 20 सेकेंड तक आपको नहीं समझ में आ रहा तो आप 20 तक गिनती धीरे धीरे 1 2 3 इस ढंग से 20 कर सकते हैं। और आप ध्यान रखें कि 20 सेकेंड तक जहाँ जब कुछ कुछ ये सब पोर्शन छूटा, ऐसे किया छूट जाता, ऐसा नहीं, पूरा देखिए करना है, फिर ये करना है, फिर बैक करना है, फिर बैक ये करना है, अंगूठे को करना है। तो ये सारा चीज़ करने में आपको 20 सेकंड कम से कम लगना चाहिए। और हैंड मतलब साबुन से अगर आप हाथ धोते हैं तो इससे इफेक्टिव और ज़्यादा कुछ नहीं है। हाँ, अगर नहीं हो तो सैनिटाइज़र का यूज कर सकते हैं, लेकिन ध्यान यही रखना पड़ेगा कि उसमें अल्कोहल की मात्रा सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा होगा तभी ये कारगर होगा, अदरवाइज बहुत सारे में अल्कोहल नहीं रहता है तो शायद वो कारगर नहीं भी हो सकता है। तो इसका ज़रूर ध्यान रखें।
तो ये काफ़ी इस मामले में फ़ायदेमंद होगा।
बिल्कुल, हम भी चाहेंगे कि जिस तरह से हमारे देश की स्थिति है, इस समय में हम अपनी देश की सेवा घर पे रह के ही कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि देश की सेवा के लिए मुझे बॉर्डर पर जाना पड़े, रोडों पे निकलना पड़े, लेकिन अभी हमारे देश के जो हालात हैं इसमें सिर्फ और सिर्फ आप घर पर रहकर अपनी देश की सेवा कर सकते हैं। डॉक्टर साहब हमारे साथ थे अंकुर प्रियदर्शी सर, और इनके द्वारा जो दी गई जानकारी थी वो कितना इफेक्टेबल है आप हमारे कमेंट सेक्शन में भी जाकर जरूर बताइएगा। मेरा नाम विकास कुमार सिंह है, आप मुझे SILK TV पर देख रहे हैं। कैमरा के पीछे सुमित राज मौजूद हैं। हमारा ये video देखने के लिए आपका शुक्रिया।